जैसा कि आप सबको पता है कि मैं गुहार्टी आई हूई हूँ और गुहार्टी आई हूँ तो थोड़ा एक्स्प्लोर करना तो बनता है तो ये है डे टू इन गुहार्टी हलो एवरिवन नमस्ते मैं हूँ आकृती और सागत है आपका हमारे चैनल भिहार्टू पंबई में जैसा कि आप सबको पता है कि मैं मंदिर के बहुत पास रुकी हुई थी और वहाँ पे होटेल लॉजेज और खाने पीने की सारी सुविदाय उपलब दे तो हम लोग उने वह ही पे ड्रॉप किया तो हम लोगों को उन्होंने सबसे पहला मंदिर लेके गए भुवनेश्वरी मंदिर जी हाँ देवी भुवनेश्वरी को समर्पित है यह मंदिर और यह गुहाटी शहर में ही है शहर से सटे हुए पाढ़ है थोड़ा हम गारी से ही ट्रावल कर रहे थे तो उतना exact तो मैं नहीं बता पाऊंगी बट यह शहर में ही है ज्यादा दूर नहीं है मंदिर से और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि सारे मंदिरों में यहाँ पे lights नहीं है अंदर में और किसी भी मंदिर के अंदर की footage record करना allowed नहीं है तो मैं आपको बस बहार-बहार की ह दर्शन करवा सकते हूं बट हमें एक चीज़ आपको बताना चाहूंगी कि यह पहारी से जो यह मंदिर थी वहां से ब्रह्मपुत्र नदी पर सुर्यास्त अगर आप देख पाऊ तो जरूर देखना वह बहुत ब्यूटिफुल होता है वहां के लोग बता रहे थे कि यह का कुछ मंदिरों के टाइम नहीं थे तो हम लोग जादा वेट नहीं कर सकते थे बट आपके पास टाइम हो तो सारे मंदिर में टाइम ले लेके घूमना उसके बाद यह सेकेंड मंदिर हम लोग पहुंचे इसको इसे कहते हैं सुक्रेश्वर मंदिर यह मंदिर में बतानी सकत अपको बहुत ब्यूरिफुल अगेन हमारे पास टाइम बहुत कम था हमें फट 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 घूमके दूसरे मंदिर में पहुचना था नए तो मतलब अगर हमारे पास टाइम होता तो हम यहां पर और बी ज्यादा टाइम लेते और यह जो lire यह बहुत ही महत्पून शिव मंदिरों में से एक माना जाता है हमारे असम में या गुहाटी में और यह पान बजार इलाका है जो की अगैन ब्रह्मपुत्र नदी के दक्षनी तट पर है यह मंदिर और यहां पर इस मंदिर यह जिस पहारी पर बना हुआ है उसे इटा खुली पहारी पर स्थित किया गया है और मंदिर के जो परिसर है उससे ही आपको पूरा नदी दिखता है ब्रह्मपुत्र नदी आप यहां भी बैटके अगैन पूरा टाइम दे के डूपते सूरज उखते सूरज को देख सकते हो और बहुत बहुत ब्यूटिफुल लगता है बिक पर भगवान शिप का सबसे बड़ा शिवलिंग भी है तो प्लीज टाइम लेकर आप देखना उसके बाद हम लोग के पास संस टाइम ने था बहुत हरी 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 में हम लोग वहां से निकले वहां से हम गए डिरेक्श्री उमानंद मंदर उमानंद मंदर जाने के लिए आपक का वहां से ट्रांसपोर्ट है जो की एक है या तो आप डिरेक्ट लोगे और दूसरी आपको मिलती है फेरी जो की टाइमिंग वाइस चलती है अगें वो गवर्मेंट वाली है शायद और ये प्राइवेट है तो हम गवर्मेंट वाली से नहीं जा सकते थे बिकॉस उसमें टाइमिंग थी और हम सिंस हम टाइमिंग के लिए बहुत बंधे वेते हमें पूरा ही दिन में पूरा कवर करना था और वो भी दिन दिन में हमारे पास राद भी नहीं थी तो हमने प्राइवेट ही किया तो जैसा हमने पूछ के पता क्या जो गवर्मेंट वाली फेरी चलती उसमें आपको 30-40 रुपेस पर परसन लगता है जो कि आना जाना दोनों साइट का होता है और जो आपकी ये प्राइवेड वाली बोथ है जो इसमें आपको 200-300 लगता है वो भी सीजन के उपर डिपेंड करता है सिंस अभी हम लोग गहते तो इतनी भीड नहीं हो रही थी तो ह हम लोगों ने 200 पर परसन जाना आना दोनों साइट का पे किया और वहां से जाने में जो मजा आता है आपको बता नी सकती हूँ बहुत बहुत अच्छा लग रहा था हाला कि बहुत धूप हो रही थी बहुत तेज धूप हो रही थी लेकिन फिर भी हवा के वज़े से और न अभी मैं आपको थोड़ा उमानन मंदिर के बारने में बताती हूँ यह मंदिर ब्रह्मपुत्र नदी के बीचों बीच बनी हुई है ठीक है यह एक दूप है और इसमें शिव मंदिर है इसे दुनिया के सबसे छोटे वसे नदी किनारे के दूप के रूप में जाना जाता ह है ठीक है और यहां पर जैसा कि मैं आपको बताया है और जिस परवत पर यह मंदिर बनाया गया है उसे भस्मकला के भी नाम से जानते हैं हम और यह मंदिर काफी और भुकम जब ही आया था उस टाइम पर थोड़ा तूट गया था बहुत डामेज हो गया था महां के लोगों में को हर मंदिर में मिल रहा था अगैन मैं मंदिर के अंदर की फुटेज ने दिखा सकती है और मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगी इंट्रेस्टिंग यहां पे ना अल्मोस्ट सारी मंदिरे जो है ना वो एक डेफ्ट में जाके सीडियों से आपको नीचे मंदिर में उ नहां का मैं फुटेज आपको नहीं दिखा पा रही हूँ सारी मंदिरों में और सभी मंदिरों में लाइट्स नहीं है विल्कुल भी लाइट्स नहीं है सभी मंदिरों में आपको दिये की जो रोशनी है या जो भी जल रहा है या उनी लाइट्स से आप दशन करते हो यहां मंदिरों के तो अंदर की सीड़िया बहुत खड़ी है बहुत खड़ी चड़ाई है लेकिन मैं बताना चाहूंगी बहुत बहुत अच्छा लगा स्पेशली ये मंदिर को आप किधर से भी देखो कही से भी देखो आपको एक तो ब्रह्मपुतर नदी दिखती है तो वो अपन आप भूम भी सकते हो चाहिए तो बोट में भी अगर आपको चाहिए तो मैं एक उमानन मंदिर के उपर फुल वीडियो बनाऊंगी मेरे पास और भी बहुत सारा फुटेज है यहां पर रोपवे भी है तो हम लोग देख के काफी एकसाइटेड हो गयते कि रोपवे में क्य है और यह देखो यह फैरी है जो मैंने आपको बताया जो स्टीमर जो भी आप बोल सकते हो जो गवर्मेंट वाली है जो टाइमिंग पे चलती है यह वो वाली जगह है फिर वहां से हम आगे बढ़े और पहुचे अपने नेक्स डेश्टनेशन में जो की था उगरतारा मंद अब आते हैं उगरतारा मंदिर के बारे में थोड़ा जानते हैं तो यह मंदिर असम के गोहाटी के पूर्वी भाग में उजान बजार में उगरतारा मंदिर है यह एक शक्ती मंदिर है और किम दंती है कि शिव की पहली पत्नी सती के नाभी इस मंदिर से संबंदित है और उ अर्तमान मंदिर अहोम राजा शिर्फ शिंग ने 1725 इसवी में बनवाया था ठीक है जिरो ने तीन साल पहले एक टैंक की खुदाई की थी जिसे जोरे पुखुरी के नाम से जाना जाता है और मैं आपको बता दू कि उगरतारा के जो गर्वग्री है जो में मंदिर है उसमें क पानी से भरा हुआ एक छोटा सा गड़ा है और उसे ही देवी माना जाता है उगरतारा के बगल में एक शिवाले भी है और वहां से हम फटाफट निकले और आए अपने अगली मंजल के दरफ और ये था नवग्रह मंदिर अगैन नवग्रह मंदिर भी आसाम गुहाटी के श रहो के शिला शेक है और उनमें आप जानी सकते हो कौन कौन से नवग्रह है और अंदर में अगैन सारे मंदिरों के जैसे कोई लाइट एन लेक्टरिसिटी नहीं है सिर्फ दिये की रोशनी है पर जरूराना एक बार और वहां से हम निकले हमाई वैश्नोदेवी मंदिर वै अब यहां पर उन्होंने बाहर में एक बोड लगा दिया था जिसमें लिखा था क्लीरली की फोन नहीं ले जा सकते अंदर और नहीं विडीयो बना सकते तो हम लोगों ने जादा विडियो तो नहीं बनाई अंदर में देवी मां की एक मूर्ति है और बहुत सारे छोटे-छ चोटे भगवान है और एक शिवलिंग है इतना ही दशन करके हम वहाँ से आगे बढ़े और हम पहुचे बाला जी टेंपल बाला जी टेंपल में बताने सकती हूँ यह बहुत ब्यूटिफुल था इन फैक्ट मम्मी को बहुत अच्छा लगा बहुत अच्छा लगा मैं आज त और यह मंदिर में अगें सारे मंदिरों के जैसा फोटोग्राफी एंड विडियोग्राफी प्रोहिबिटेट था लेकिन बाहर में एक चीज़ बहुत अच्छा लगा सिंस बहुत धूपोरी थी यहाँ पे पानी पीने का और पैर हाद होने की विवस्त था थी बाहर में प् गरुर भगवान का मंदिर और एक पड़नावती भगवान का मंदर था और यग शालाए बहुत ही कुपसूरत सा बहुत ही अच्छा सा बनाया वा था उसके बाद हम पहुचने वाले थे अपने फैपरेट डेसने चना मिन उस्से पानी फेवरेट मैं ने बोल रही हूँ ऐस देखी थी वो मुझे बहुत बहुत like curious और excited कर रही थी कि क्या होगा कैसा होगा और मुझे बहुत मन्था यहां जाने का अब मैं बताती हूँ यह जो मंदिर है इसे हम भीमा शंकर मंदिर या भीमेश्वर धाम के नाम से जानते हैं और यह आसाम के गुहार्टी में पामुही क के पास डाकनी पाहार जिसे दैनी बाहार भी कहते हैं उस पर स्थेते ठीक है यह दो पोर बील के ठीक बगल में पाहारी पर स्थेते और ऐसा माना चाता है कि भगवान शेव ने भीमा सुर नामक राक्षर्स का विनाश करने और अपने भक्तों की रक्षा के लिए यहां अफ्तार लिया था और डाक्नी का सटिक स्थान एक बहस का विशे है शिप पुरान और कोटी रूद्र सहिता में डाक्नी पहारी पर भीमा शंकर जोतिरलिंग का उलेक है और पामुही में भीमेश्वर धाम की व्याख्या भक्त उसी दादस जोतिरलिंग के रूप में करते हैं पुने के भीमा शंकर धाम को कुछ लोग द्वादस जोतिरलिंग भी कहते हैं यहां कोई मंदिर नहीं है इसके बजाए सीवलिंग के चारो और एक पहाडी धारा है और लिंग के उपर निरंतर पानी बहता हुआ देखा जा सकता है I mean मतलब मैं बता नहीं सकती हूँ आपको यहां आने के बाद मुझे जो सुकूद वो जढ़ने का साउंड आप सुनो एक बार ठीक है और इतना सुकून इतना अच्छा लगता है और मतलब मुझे ऐसा लगा कि बस मैं रह जाओ यहीं रुक जाओ और यह इतना प्यूरिफुल ता मतलब हम लोग पन्थे वेते टाइम में नहीं तो मेरा बहुत मन्ता ओधे स्टेर करने का बट हाँ यही हमारी आठो मंदिर की जर्णी समाप्त होती है और यह आज का ब्लॉग यहीं एंड करती हूँ मैं होप आप सबको बहुत मजा आया हो इसी तरह धेर सारा प्यार देते रहेगा कुछ भी पूछना हो तो में इसे कमेंस में आप पूछ सकते हो थांक यू सो मच पर वाचिंग थांक यू सो मच इतना सारा प्यार देने के लिए नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूला